गंगा टुडे में आपका स्वागत है। गंगा के पानी में विशेष गुण हैं। नागपुर स्थित national environment engineering research institute Bharat सरकार की अग्रणी संस्था है। इस संस्था ने गंगा के पानी के विशेष गुणों का अध्ययन किया। उन्होंने पाया कि गंगा के पानी में कॉपर यानी तांबे की मात्रा अधिक है, जिसमें कीटाणु मारने की क्षमता होती है, और गंगा के पानी में रेडियोधर्मी थोरियम की भी सूक्ष्म मात्रा उपलब्ध है। उन्होंने यह भी पाया कि गंगा के पानी में विशेष प्रकार के लाभप्रद कीटाणु होते हैं जिन्हें कोलिफाज कहा जाता है। वास्तव में हर नदी और तालाब के पानी में दो प्रकार के कीटाणु होते हैं, कॉलिफोर्म जो कि हानिप्रद होते हैं, जिनसे रोग पैदा होते हैं, और कोलिफाज जो इन हानिप्रद कीटाणुओं को समाप्त करते हैं। और इन कॉलिफोर्म और कोलिफाज में हर पानी के भी अंदर युद्ध लगातार चलता रहता है। नीरी ने पाया कि गंगा के कोलिफाज में एक विशेष क्षमता है। सामान्य रूप से एक कॉलिफोर्म को मारने के लिए एक विशेष प्रकार का कोलिफाज ही उपयुक्त होता है। जैसे मलेरिया के कोलिफाज को मलेरिया उसी समकक्ष कोलिफाज द्वारा ही नष्ट किया जा सकेगा। लेकिन गंगा में पाए जाने वाले कोलिफाज की विशेष क्षमता है कि एक ही कोलिफाज कई प्रकार के कॉलिफोर्म को एक साथ समाप्त कर सकता है। गंगा के कोलिफाज को हम वाइड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक की तरह से मान सकते हैं, जो कि तमाम प्रकार के कीटाणुओं को एक साथ समाप्त करता है। नीरी ने यह भी बताया कि ये जो कॉलिफोर्म है ये गंगा की बालू में चिपक के पड़े रहते हैं और ये वर्षों तक सुप्त पड़े रह सकते हैं। जब इन्हें अंदाज होता है कि बगल में कहीं कॉलिफोर्म उपस्थित है तो ये स्वयं जागृत होकर के और उस कॉलिफोर्म को नष्ट करने को चल पड़ते हैं। इसका अर्थ ये हुआ कि गंगा की जो विशेष क्षमता है वो उसका एक कारण उसमें पाई जाने वाली थोरियम और कॉपर है और दूसरा कारण उसमें पाए जाने वाले वाइड स्पेक्ट्रम कोलिफाजेस है। अब इस पर विचार करते हैं कि क्या जल विद्युत परियोजनाएं बनाने से इन कोलिफाजेस और इन तत्वों पर कोई हानि होगी।
पहली बात तो ये कि इन कोलिफाज का सृजन कैसे होता है इसका हमें कोई ज्ञान नहीं है। गंगा में ये वाइड स्पेक्ट्रम कोलिफाज क्यों पाए जाते हैं, नर्मदा में और यमुना में क्यों नहीं पाए जाते हैं, इसका अभी शोध नहीं हुआ है। जब शोध नहीं हुआ है तो मेरा अनुमान है कि इसमें तमाम बातों का योगदान हो सकता है, जैसे गंगा के पानी की गति, उसमें ऑक्सीजन की मात्रा, उसमें विशेष वनस्पतियों का गिरना, उसमें उसके बहने वाले क्षेत्र में पत्थरों में विशेष प्रकार के धातुओं का होना, और या फिर बद्रीनाथ और केदारनाथ की जो आध्यात्मिक ऊर्जा है उसका भी कुछ प्रभाव हो सकता है। तो इन तमाम प्रभावों को यदि हम समाप्त कर देंगे तो संभव है कोलिफाज का बनना ही, वाइड स्पेक्ट्रम कोलिफाज का बनना ही समाप्त हो जाए। अब जल विद्युत परियोजना बना करके हम गंगा को या तो एक झील में तक परिवर्तित कर देते हैं या एक टनल में डाल देते हैं, तो उसकी जो आसपास के जो पत्थर हैं उनसे रगड़ समाप्त हो जाती है, तो पत्थरों द्वारा कॉपर और थोरियम का सोखना समाप्त हो जाएगा, गंगा में उस प्रकार की बालू नहीं बनेगी, और जब उस प्रकार की बालू नहीं बनेगी तो उसमें उस प्रकार के कोलिफाज नहीं रह सकेंगे। फिर अगर गंगा के बहाव, ऑक्सीजन और आध्यात्मिक शक्ति से ही कोलिफाज बनते हैं, तो जब हम बहाव और ऑक्सीजन समाप्त कर देंगे और आध्यात्मिक शक्ति को टरबाइन में मथ कर समाप्त कर देंगे तो हो सकता है पुनः कोलिफाज बनना बंद हो जाए। इसलिए हमको ये समझना चाहिए कि हमारी यह जो वाइड स्पेक्ट्रम कोलिफाज है ये गंगा की एक अद्वितीय उपलब्धि है जो पूरे विश्व में कहीं और उपलब्ध नहीं है। इसलिए इसके संरक्षण के लिए जरूरी है कि हम जल विद्युत परियोजनाओं को गंगा पर न बनाएं। टिहरी बांध के नीचे नीरी ने इस प्रकार के वाइड स्पेक्ट्रम कोलिफाज पाए और इस आधार पर नीरी ने यह निर्णय दिया कि टिहरी डैम का इन वाइड स्पेक्ट्रम कोलिफाज के ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। लेकिन मुझे यह बात गले नहीं उतरती। संभव है कि टिहरी के नीचे जो कोलिफाज उन्हें मिले हैं वो पूर्व में आई बालू से लाए गए हैं, क्योंकि आज के दिन तो बालू टिहरी से आगे जा नहीं रही है, तो संपूर्ण बालू टिहरी में रुक रहे हैं। इसलिए यह जो बालू पूर्व में आ चुकी है उसकी एक सीमा है। जब तक हम उसको लगातार रिप्लेनिश नहीं करेंगे, जब तक उसमें और नई बालू नहीं डालेंगे, तो उसका बना रहना संभव नहीं होगा। इसलिए टिहरी का यह निर्णय मुझे स्वीकार नहीं है।
हमें यह भी ध्यान रखना चाहिए कि अपने देश में जो गंगा जल को अपने घर ले जाने की रीति है और विशेषकर जो कांवड़ यात्रा की रीति है, उसका भी उद्देश्य यह है, यह हो सकता है कि गंगा के पानी में उपलब्ध यह अद्वितीय कोलिफाजेस को वे अपने गांव ले जाएं और शिव जी के ऊपर जब चढ़ाते हैं तो उस पानी की कुछ मात्रा उस गांव के तालाब में चली जाए और इस प्रकार ये वाइड स्पेक्ट्रम कॉलेज कोलिफाज पूरे देश में पहुंचे। गंगा की इस अद्वितीय शक्ति को पहचानते हुए हमें अपने थोड़े से आर्थिक लाभ के लिए गंगा के ऊपर जल विद्युत परियोजनाएं नहीं बनाना चाहिए और हमको यह समझना चाहिए कि यह जो वाइड स्पेक्ट्रम कोलिफाज है ये केवल हमारी धरोहर नहीं, ये संपूर्ण विश्व की धरोहर है। यदि हमने जल विद्युत परियोजना बना करके वाइड स्पेक्ट्रम कोलिफाज को समाप्त कर दिया तो संपूर्ण विश्व को इससे हमने वंचित कर दिया। इसलिए इस पर हमको ध्यान करना चाहिए। हमारी पोस्ट को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जानकारी के लिए हमारी website Ganga today dot com पे आइए अथवा हमें कॉल कीजिए। धन्यवाद।